A projectile moving vertically upward with a velocity of 200 meter per second. ये ऊपर की तरफ वर्टिकली अपवर्ड फेंक दिया 200 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से। तो यहाँ पे इसका मास मान लो m था, तो इस केस में it's break into two equal parts at a height of 490 metre height travel करने के बाद ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, m बाई टू और किसमें m बाई टू हो गया। One part start moving vertically upward with a velocity of 400 meter per second. एक पार्ट ऊपर की तरफ भी जा रहा है कितने की स्पीड से, 400 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से। How much time after the break up will the other part hit the ground? कितने टाइम बाद ये वाला पार्ट ग्राउंड से हिट करेगा, तो ये आपको बताना है, ये टाइम निकालना कितने टाइम ब्रेक होने के कितने टाइम बाद ये वाला पार्टिकल जो है यहाँ पे ग्राउंड पे हिट करेगा, टाइम बताना है इसका। तो हमें क्या करना है, मोमेंटम कंजर्वेशन लगा सकते हैं हम, यहाँ पे क्या लगा दें, मोमेंटम कंजर्वेशन लगा देते हैं by the conservation of linear momentum. तो P इनिशियल इक्वल टू क्या हो जाएगा, P final initial M into में 200 इक्वल टू क्या आ जाएगा m बाई टू इंटू में 400 प्लस में m बाई टू इंटू में इसकी वेलोसिटी मान लो v। तो m से m क्या हो जाएगा कैंसिल, हो जाएगा 200। तो यानी कि यहाँ से 200 माइनस 200 इक्वल टू क्या हो गया v बाई टू, तो 0 इक्वल टू v बाई टू, तो इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी 0। तो यानी कि ये वाला पार्ट यहाँ से इनिशियल वेलोसिटी 0 से नीचे की तरफ आएगी और कितनी हाइट ट्रैवल करनी है, 490 मीटर डिस्टेंस ट्रैवल करनी है। तो हमें पढ़ा था कि अगर एक बॉल को 0 वेलोसिटी छोड़ दे तो पहली एच डिस्टेंस ट्रैवल करने के बाद टाइम कितना लगता है उसको, under root two H by G के बराबर। तो यानी कि टाइम आ जाएगा अंडर रूट टू, एच की जो वैल्यू है 490 डिवाइड बाय में इसको 9.8 ले लो, ईजी हो जाएगा सोल्व करना कि डिवाइड बाय फोर टू इंटू में फोर नाइन डबल जीरो बाय में 98। तो यहाँ पे इसको हम लिख सकते हैं अंडर रूट 200 इंटू 49 डिवाइड बाय 98। अब ये आता है 2 से, ये आ जाएगा 100, तो यानी कि आंसर आ जाएगा 10 सेकेंड। 10 सेकेंड के बाद ये ग्राउंड पे क्या कर जाएगा हिट। सी ऑप्शन क्या होगा इसका करेक्ट होगा।